Hello Everyone, आज हम बात करने वाले हैं Insurgency Sandstorm गेम के बारे में यह烈 एक Fast PeroSforce शूटर गेम हैं तो आज हम इस वीडियो में इसी गेम के बारे में बात करेंगे, अब ये वीडियो देखते दिये मेरा नाम है भारत चोदरी, आप देख रहे हैं निसान बार्ट, तो Let's Start हाँ तो इंसर्जेंजी सेंडिस्ट्रम गेम के बारे में बात कें तो इस गेम को बनाया है न्यू वर्ल्ड इंट्रेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट औरगन गेम की बात करें तो यह गेम फरवरी 2016 के अनाउंस हो गए था लेकिन यह गेम 18 सितंबर 2018 को पूरी दुनिया के लिए Linux, Mac OS X, Windows PC, PS4 और Xbox One इन सभी डिवाइस के लिए यह गेम 18 सितंबर को प्री रिलीज में तब टेस्टिंग के लिए यह गेम रिलीज हो गए था तो आपनी इसे डिस्क्रीशन में जाकर खीज़ेता है इसकी लिंग आपको उन्चे डिस्क्रीशन में मिल जाएंगे हाँ तो अब इस गेम के बारे में बात करें तो यह एक उमारना होता है यह EM कोई स्टोरी है की इस गेम के इने कुछ में होते हैं जो किसे ओनलाइन की साथ लिए अंदर उनलाइन मट एक एंदर पूरे करने होते हैं और यह एक बहुत ही कमाल का कैम has игр में की गेम की एक्षिन की बात कहने, वो इस गेम की एक्षिन की बात कहने, लगभा, call of duty की तरही मिलते हैं, मतलब इस गेम ग्वी गाफिक्स बहुत ही अच्छे हैं, और इस गेम की बात कहने हैं इसी आप विंडो पीसी पर खेलने के लिए आपका कम से कम एक gaming PC होना जुरूरी है, इसके नजरा कम चेकम Intel Core i5 का 3.1 GHz का CPU होना जरूरी है इसकी रे होना चीकि कम चेकम 8 GB, 40 GB हाडे होना चीकिए और GTS का 760 GHz होना जरूरी है और Heavy Graphics के नदर खेनी के दिए पर चेकम Intel Core i7 का 8th generation का 3.2 GHz की स्प्रीट के साथ प्रोसेजर होना जरूरी है 16 GB हाडे होना चीकिए और 40 GB के फ्री डिस्पेस होना जरूरी है साथ है अगर SSD हो तो इस गेम की बूट अप टाइम थोड़ा जल्दी हो जाएगा क्योंकि यह गेम बहुत ही लंबे समय के जब बात जागा बूट होता है Graphics की बात के तो GTS का 980 Graphics Card होना जूरी है अगले वीडियो में अगले वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय